गुड आफ्टरनून बच्चों। बच्चों, आज हम लोग ग्रामर से पाठ सत्रह अविकारी शब्द को पढ़ेंगे। बच्चों, हम लोग देखेंगे कि अविकारी शब्द क्या होते हैं। हम लोगों ने अनेक प्रकार के शब्दों का अध्ययन किया और आज हम लोग देखेंगे कि अविकारी शब्द क्या है। अविकारी शब्द उन शब्दों को कहा जाता है जिनमें किसी भी लिंग, वचन और कारक के परिवर्तन होने के कारण भी परिवर्तन नहीं होता। अविकारी शब्द उन्हें कहा जाता है बच्चों, जिन शब्दों में वचन, लिंग और कारक आदि के कारण कोई भी परिवर्तन नहीं होता, ऐसे शब्दों को अविकारी शब्द कहते हैं। तो चलो बच्चों देखते हैं अविकारी शब्द क्या है और उनके कितने प्रकार होते हैं। ठीक है बेटा, तो आइए चलिए चलिए देखते हैं। अविकारी शब्द। अविकारी शब्द वे होते हैं जिनमें लिंग, वचन एवं कारक के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता। इन्हें और क्या कहते हैं बच्चों? इन्हें अव्यय भी कहा जाता है। अव्यय का शाब्दिक अर्थ है न व्यय होना, यानी परिवर्तन न होना। अतः कहा जा सकता है जिन शब्दों में लिंग, वचन और कारक के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, वे शब्द अविकारी या अव्यय कहलाते हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं बच्चों, अविकारी शब्दों के कितने भेद होते हैं। अविकारी शब्द चार प्रकार के होते हैं। अविकारी शब्द कितने प्रकार के होते हैं बच्चों? चार प्रकार के। सबसे पहले है क्रिया विशेषण शब्द, दूसरा संबंध बोधक शब्द, तीसरा समुच्चय बोधक शब्द, चौथा है विस्मयादि बोधक शब्द। सुनिए बच्चों, अविकारी शब्द चार प्रकार के माने गए हैं। क्रिया विशेषण शब्द अर्थात ऐसे शब्द क्रिया के भी रूप में आते हैं। संबंध बोधक शब्द किसी का संबंध बताते हैं। समुच्चय बोधक शब्द शब्दों को जोड़ने का काम करते हैं, विस्मयादिबोधक शब्द। ठीक है, अब इनको हम थोड़ा डिटेल में देखते हैं क्या है। देखो, सबसे पहले हम देखेंगे क्रिया विशेषण। जो अविकारी शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं, वे शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। ध्यान से देखो, क्रिया विशेषण जो अविकारी शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं, उन्हें क्रिया विशेषण शब्द कहा जाता है। जैसे दादाजी धीरे धीरे चलते हैं। दादाजी कैसे चलते हैं? धीरे धीरे। तो चलते हैं की विशेषता यह धीरे धीरे शब्द जो बता रहा है, यह है क्रिया विशेषण अविकारी शब्द। ठीक है बेटा, अब देखो आगे और दिया हुआ है कि क्रिया विशेषण के भी कितने भेद हैं, यानी क्रिया विशेषण के जो शब्द हैं उन्हें भी कितने प्रकार से प्रयोग करते हैं। तो इन्हें भी क्रिया विशेषण अविकारी शब्दों के भी चार भेद होते हैं। रीतिवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अब आगे देखो बेटा, यह रीतिवाचक क्रिया विशेषण क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण जो शब्द क्रिया की रीति या ढंग को बताएं उन्हें रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे अभिषेक ध्यानपूर्वक पढ़ रहा है। अभिषेक कैसे पढ़ रहा है? बहुत ध्यान से। रिया जोर जोर से गाती है। रिया कैसे गाती है? जोर जोर से। तो ये इसका ढंग बता रहा है कि बहुत ध्यान से पढ़ता है अभिषेक और रिया जोर जोर से गाती है। तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण इन्हें कहते हैं। दूसरा है कालवाचक क्रिया विशेषण। जिन शब्दों से क्रिया के होने या करने के समय का पता चले उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। समझ में आ रहा बच्चों? कालवाचक क्रिया विशेषण क्या है? जिन शब्दों से क्रिया के होने या करने के समय का हमको ज्ञान होता है उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे बालक रात भर रोता रहा। बालक कब तक रोता रहा? रात भर। पिताजी पिताजी विदेश से परसों आएंगे। पिताजी कब आएंगे? परसों। तो ये समय का ज्ञान हो रहा है। तो ये सारे शब्द जो हैं रात भर और परसों, ये क्या है? कालवाचक क्रिया विशेषण अविकारी शब्द हैं। अब हम आगे देखते हैं बच्चों, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। देखो, स्थानवाचक क्रिया विशेषण क्या है? जिन शब्दों से क्रिया के होने या करने में स्थान का बोध होता है, जिन शब्दों से क्रिया के होने के स्थान का बोध हो, उसे हम स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे दादी माँ कमरे के भीतर बैठी हैं। दादी माँ कहाँ बैठी है? कमरे के भीतर। ये भीतर शब्द स्थानवाचक है। ठीक है। अब चौथा क्रिया विशेषण का भेद है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। जिन शब्दों से क्रिया के परिमाण अथवा मात्रा का ज्ञान होता है, उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे सुरेश बहुत खाता है। सुरेश खाता है कितना? बहुत। तो मात्रा का पता चल रहा है। इस बार वर्षा अधिक हुई। इस बार वर्षा कितनी हुई? अधिक हुई। तो ये बहुत और अधिक दो शब्द परिमाणवाचक क्रिया विशेषण हैं। बच्चों, आज हम लोगों ने देखा अविकारी शब्द किसे कहते हैं। जिन शब्दों में लिंग, वचन और कारक के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, वे अविकारी शब्द कहलाते हैं। अविकारी शब्द के भेद कितने हैं? चार प्रकार के होते हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। ठीक है बेटा। क्रिया विशेषण के भी भेद हैं। क्रिया विशेषण के भी चार भेद बताए गए। रीतिवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो इसके बारे में तुम्हें समझाया गया। आज हम तीन प्रश्न उत्तर प्रश्न देंगे, उनका उत्तर भी हमने लिख दिया है। तो जो वो भेजेंगे उसको तुम लोग अपनी कॉपी में कर लेना। ठीक है बच्चों, थैंक यू स्टूडेंट.